बच्चों नमस्कार। बच्चों आज हम कक्षा आठवीं गणित में परिमेय संख्याओं पर संक्रियाएं ऑपरेशंस On Rational Numbers पढ़ेंगे। आइए बच्चों देखते हैं परिमेय संख्याओं पर संक्रियाएं। बच्चों हमें मालूम है कि ऐसी सभी संख्याएं जो p बटे q के रूप में लिखी जाती है, किस रूप में बच्चों? P बटे q के रूप में लिखी जाती है या लिखी जा सकती है, परिमेय संख्याएं कहलाती है, जिसमें p और q पूर्णांक है। बच्चों p और q क्या है? एक पूर्णांक है तथा p और q पूर्णांक होने के साथ साथ q शून्य के बराबर नहीं होना चाहिए, परिमेय संख्या कहलाती है। अब यहाँ पर देखेंगे बच्चों आगे योग संक्रिया के गुणधर्म। योग संक्रिया क्या क्या गुणधर्म होते हैं, तो सबसे पहले हम देखेंगे संवरक नियम। कौन सा नियम बच्चों? संवरक नियम। संवरक नियम, इसको हम क्लोजर प्रॉपर्टी भी कहते हैं अंग्रेजी में। तो दो परिमेय संख्याओं को जोड़ने से प्राप्त योगफल व उसके कुछ नियम में सबसे पहला आता है संवरक नियम, क्लोजर प्रॉपर्टी। बच्चों हम संवरक नियम को इस प्रकार समझ सकते हैं। मान लीजिए दो परिमेय संख्याएं हैं पाँच बटे सात एवं चार बटे सात, ऐसा कोई दो परिमेय संख्या है। इन दो परिमेय संख्या में बच्चों अगर हम इसको जोड़ दें पाँच बटे सात और चार बटे सात को, तो हमें क्या प्राप्त होगा? हमको प्राप्त होगा पाँच धन चार बटे सात अर्थात नौ बटे सात हमको प्राप्त होगा। तो नौ बटे सात जो प्राप्त हुआ है ये परिमेय संख्या है या नहीं? तो ये परिमेय संख्या है। ये योग का एक संवरक नियम है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए एक संख्या है तीन और दूसरी संख्या है ऋण छः बटे पाँच। अब इन दोनों को हम जोड़ देते हैं, तो हम जोड़ेंगे तो कैसे? तीन बटे एक कर देंगे इसको बच्चों, और धन ऋण छः बटे पाँच। अब यहाँ पर लघुत्तम आ जाएगा पाँच बच्चों, ऊपर में तीन है, पाँच दिया पंद्रह हो जाएगा, अर्थात तीन गुणित पाँच हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं। धन ऋण छः दिया हुआ है अर्थात ऋण छः का गुणा एक से हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए बच्चों पाँच दिया पंद्रह, पंद्रह में छः घटा दीजिए आप, कितना बचेगा? नौ बटे पाँच, नौ बटे पाँच बचेगा। तो बताइए नौ बटे पाँच कैसी संख्या है? एक परिमेय संख्या है। तो इस प्रकार के नियम को हम कहते हैं योग का संवरक नियम, क्लोजर प्रॉपर्टी। अब इसी में दूसरा नियम देखते हैं बच्चों। वो दूसरा नियम है क्रम विनिमय नियम। क्रम विनिमय नियम, कम्यूटेटिव लॉ, कम्यूटेटिव लॉ, क्रम विनिमय नियम। बच्चों हम क्रम विनिमय नियम को इस प्रकार समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिए उदाहरण है हमारा एक बटे आठ और सात बटे आठ, ये दो परिमेय संख्याएं हैं। इन दो को जब जोड़ते हैं बच्चों एक बटे आठ और सात बटे आठ को, तो हमको प्राप्त हो जाएगा एक धन सात बटे आठ अर्थात आठ बटे आठ प्राप्त होगा, जो एक परिमेय संख्या कही जा सकती है। आठ बटे आठ को परिमेय संख्या है। अब मान लीजिए इसको हम पलट कर जोड़ दें, कैसे?
अर्थात सात बटे आठ और एक बटे आठ को जोड़ दें। हमने क्रम बदल दिया बच्चों, पहले एक बटे आठ और सात बटे आठ को जोड़े थे, अभी हम जोड़े हैं सात बटे आठ और एक बटे आठ को। अब यहाँ पर इसका भी लघुत्तम आठ आएगा, सात धन एक, सात और एक कितना होता है बच्चों, आठ बटे आठ। यह भी एक परिमेय संख्या है, इनके मान में कोई परिवर्तन नहीं आया है। तो इस प्रकार का जो नियम कहलाता है क्रम विनिमय नियम, अर्थात क्रम बदलकर परिमेय संख्या को जोड़ने से भी उनका योगफल समान आता है। इसे हम कहेंगे परिमेय संख्या को योग का क्रम विनिमय नियम। क्या कहेंगे बच्चों, क्रम विनिमय नियम। जैसे अर्थात इसको हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं बच्चों, मान लीजिए एक परिमेय संख्या है पी बटे क्यू और दूसरी परिमेय संख्या आर बटे एस, अर्थात यदि हम पी बटे क्यू और आर बटे एस को जोड़ें तो उसी प्रकार आर बटे एस और पी बटे क्यू को जोड़ दें तो दोनों के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता, ये बराबर होती है। यही कहलाता है हमारा क्रम विनिमय नियम। अब चलते हैं बच्चों योग के तीसरे नियम में, साहचर्य नियम। साहचर्य नियम एसोसिएटिव लॉ। माना कि तीन परिमेय संख्याएं बच्चों, कोई भी तीन परिमेय संख्या मान लेते हैं, चार बटे पाँच एक परिमेय संख्या हमने मान लिया, दूसरी परिमेय संख्या हमने मान लिया दो बटे सात और तीसरी परिमेय संख्या हमने मान लिया ऋण तीन बटे आठ। तो इनका योगफल हम दो प्रकार से कर सकते हैं। कैसे दो प्रकार से कर सकते हैं बच्चों, चलिए पहला प्रकार में चलते हैं। चार बटे पाँच धन दो बटे सात धन ऋण तीन बटे आठ। अब यहाँ पर देखेंगे बच्चों, सबसे पहले तो हम कोष्टक के अंदर को हल कर लेते हैं, अर्थात जब इसको हल करेंगे तो आठ सत्ते छप्पन आपका एलसीएम आ जाएगा। आठ का गुणा हम दो से मान लेंगे, इसी प्रकार सात का गुणा तीन से, अर्थात ये इस तरह से। अब यहाँ पर देखेंगे बच्चों, चार बटे पाँच धन आठ दूनी सोलह होता है, ऋण सात या इक्कीस हो जाएगा बटे छप्पन, ये इस तरह से हो जाएगा। अब उसको हल करेंगे तो चार बटे पाँच धन इक्कीस में सोलह घटा दीजिए बच्चों, कितना बच जाएगा, सोलह चार बीस इक्कीस, अर्थात पाँच बच जाएगा, पाँच बटे छप्पन। फिर इसको हम हल कर देते हैं, अर्थात इक्कीस बड़ा है यहाँ पर तो यहाँ पर ऋण का चिन्ह आ जाएगा बच्चों, इक्कीस बड़ा है, बड़ी संख्या है तो यहाँ पर ऋण का चिन्ह आ जाएगा। अब पाँच और छप्पन का एलसीएम हो जाएगा दो सौ अस्सी, कितना हो जाएगा बच्चों, दो सौ अस्सी, अर्थात चार का गुणा छप्पन से हो जाएगा, ऋण पाँच का गुणा पाँच का गुणा पाँच से हो जाएगा, ये इस प्रकार। अब यहाँ देखेंगे छप्पन और चार का गुणा करेंगे तो हमको मिल जाएगा बच्चों दो सौ चौबीस, कितना मिल जाएगा दो सौ चौबीस। इसी प्रकार पाँच का पाँच से गुणा कर देंगे तो मिल जाएगा पच्चीस, पूरे के बटे हो जाएगा दो सौ अस्सी, कितना हो जाएगा दो सौ अस्सी। अब दो सौ चौबीस में पच्चीस आप माइनस कर दीजिए, दो सौ चौबीस में पच्चीस माइनस कर देने से हमको प्राप्त हो जाएगा एक सौ निन्यानवे। कितना मिलेगा बच्चों, एक सौ निन्यानवे, एक सौ निन्यानवे मिल जाएगा बटे दो सौ अस्सी। ये एक तरीका है बच्चों। अब चलते हैं इसी के दूसरे तरीके में कि साहचर्य नियम में इस तरीके से हमने इनको जोड़ा, क्या दूसरे तरीके से भी जोड़ें तो उसका मान इतना ही आता है, ये हमको पता लगाना है। चलिए दूसरा तरीका देखते हैं। दूसरे तरीके में बच्चों हम लिख लेते हैं इसको इस प्रकार से कि चार बटे चार बटे पाँच धन दो बटे सात और ब्रैकेट के बाहर हम कर देते हैं ऋण तीन बटे आठ को। इस तरीके से हम इसको हल कर लेते हैं। अब यहाँ हल करेंगे बच्चों तो सात पंचे पैंतीस आपका लघुत्तम आ जाएगा और सात का गुणा चार से हो जाएगा, चार गुणे सात धन पाँच गुणा दो से हो जाएगा, पाँच गुणित दो। इस प्रकार हम लिख लेंगे, धन ऋण तीन बटे आठ हम उतारते चले जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए बच्चों चार सत्ते अट्ठाईस होता है, इसको आप लिख दीजिए, धन पाँच दूनी हो जाएगा दस बटे पैंतीस, कोष्टक बंद कर देंगे, धन ऋण तीन बटे आठ। अब यहाँ देखिए बच्चों अट्ठाईस और दस को जोड़ने से हमको प्राप्त होगा अड़तीस। कितना प्राप्त हो जाएगा बच्चों? अड़तीस बटे पैंतीस, धन और ऋण का गुणा ऋण हो जाएगा तीन बटे आठ, ये इस तरह से। अब पैंतीस आठ का लसा हम निकालेंगे तो हमको मिल जाएगा दो सौ अस्सी। कितना मिलेगा बच्चों? दो सौ अस्सी। पैंतीस और आठ का लसा हो जाएगा यहाँ पर बच्चों दो सौ अस्सी। कितना हो जाएगा? दो सौ अस्सी। अब यहाँ अड़तीस का गुणा आठ से हो जाएगा, अड़तीस गुणा आठ ऋण पैंतीस गुणा तीन से हो जाएगा बच्चों, पैंतीस गुणा तीन। अड़तीस गुणा आठ करने से हमको कितना प्राप्त होगा? तीन सौ चार। कितना प्राप्त हो जाएगा बच्चों? तीन सौ चार। पैंतीस गुणा तीन करने से हमको मिल जाएगा एक सौ पाँच बटे दो सौ अस्सी। अब यहाँ पर देखेंगे तीन सौ चार में एक सौ पाँच घटा देंगे, हमको मिल जाएगा एक सौ निन्यानवे बटे दो सौ अस्सी। इससे पहले वाले में भी एक सौ निन्यानवे बटे दो सौ अस्सी प्राप्त हुआ था बच्चों, अभी भी हमको यही प्राप्त हुआ है, अर्थात हम कह सकते हैं यह योग का साहचर्य नियम है। हम इसे इस प्रकार से भी लिख सकते हैं बच्चों। मान लीजिए तीन परिमेय संख्याएं p बटे क्यू, आर बटे एस और एम बटे एन हैं। हम इसे इस प्रकार लिख सकते हैं, p बटे क्यू धन आर बटे एस धन एम बटे एन बराबर पी बटे क्यू धन आर बटे एस धन एम बटे एन। तो इस तरह से यह योग का कहलाएगा बच्चों साहचर्य नियम। क्या कहलाएगा? योग का साहचर्य नियम। इस नियम में हम कह सकते हैं कि तीन परिमेय संख्या का योग करते समय पहले प्रथम दो संख्याओं के योग में तीसरी संख्या को जोड़ें तब वही मान प्राप्त होगा जो द्वितीय एवं तृतीय परिमेय संख्या के योग में पहली संख्या को जोड़ने पर प्राप्त होता है। इसे हम कहेंगे योग का साहचर्य नियम। आइए बच्चों देखते हैं अब योगात्मक तत्समक। योग का अगला नियम है योगात्मक तत्समक। बच्चों योगात्मक तत्समक नियम में किसी भी परिमेय संख्या में अगर हम शून्य को जोड़ दें तो संख्या का मान नहीं बदलता, अर्थात शून्य के इसी गुण के कारण ही इसे हम कहेंगे योगात्मक तत्समक। जैसे मान लीजिए तीन बटे पाँच एक परिमेय संख्या, इसमें हम शून्य को जोड़ देते हैं तो हमको कितना प्राप्त होगा बच्चों? तीन बटे पाँच ही प्राप्त होगा। या ये कहें कि शून्य में अगर हम तीन बटे पाँच को जोड़ दें तो भी हमको तीन बटे पाँच ही प्राप्त होगा, अर्थात शून्य को जोड़ने से परिमेय संख्या के मान में कोई परिवर्तन नहीं आ रहा है, इसलिए शून्य के इस गुण को हम कहेंगे योगात्मक तत्समक। अब आते हैं बच्चों योग का अगला नियम है योज्य प्रतिलोम, एडिटिव इनवर्स। योज्य प्रतिलोम, योज्य प्रतिलोम मतलब बच्चों जैसे कि मान लीजिए एक परिमेय संख्या ग्यारह बटे पंद्रह, ग्यारह बटे पंद्रह में अगर हम ऋण ग्यारह बटे पंद्रह को जोड़ दें, ग्यारह बटे पंद्रह में अगर हम ऋण ग्यारह बटे पंद्रह को जोड़ दें, इस प्रकार से ग्यारह बटे पंद्रह धन ऋण ग्यारह बटे पंद्रह, तो हमको जीरो प्राप्त होता है। कितना प्राप्त हुआ? जीरो प्राप्त हुआ। तो इसे हम कहेंगे योज्य प्रतिलोम, अर्थात ऐसी संख्या, ऐसी परिमेय संख्या जिसको उसमें योग कर देने से उनका मान शून्य प्राप्त हो, वो योज्य प्रतिलोम कहलाता है। अर्थात ग्यारह बटे पंद्रह का योज्य प्रतिलोम हुआ ऋण ग्यारह बटे पंद्रह और ऋण ग्यारह बटे पंद्रह का योज्य प्रतिलोम हुआ ग्यारह बटे पंद्रह। प्रत्येक परिमेय संख्या के लिए एक परिमेय संख्या अवश्य होती है जिसे दी गई परिमेय संख्या में जोड़ने से योगफल हमेशा शून्य प्राप्त होता है। वह दी गई परिमेय संख्या क्या कहलाएगा बच्चों? योज्य प्रतिलोम। क्या कहलाएगा? योज्य प्रतिलोम। मान लीजिए अगर पूछा जाए कि तीन बटे पाँच का योज्य प्रतिलोम क्या होगा, तो क्या होगा इसका योज्य प्रतिलोम बच्चों? तीन बटे पाँच का योज्य प्रतिलोम होगा ऋण तीन बटे पाँच। बहुत सिंपल है। मान लीजिए कहा जाए कि ऋण सत्रह बटे उन्नीस का योज्य प्रतिलोम बताओ, तब आप कहेंगे कि ऋण है तो ये धन में हो जाएगा भाई, धन सत्रह बटे उन्नीस ये इसका योज्य प्रतिलोम हो जाएगा। मान लीजिए अगर कहा जाता है बच्चों कि एक बटे चार का योज्य प्रतिलोम क्या होगा, एक बटे चार का योज्य प्रतिलोम क्या होगा, तुरंत आप समझ जाएंगे इसका योज्य प्रतिलोम हो जाएगा ऋण एक बटे चार। तो इस तरह से हम योज्य प्रतिलोम मालूम कर सकते हैं। बच्चों इसके साथ ही आज का क्लास यहीं समाप्त होता है। बच्चों यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो बच्चों आपसे फिर मुलाकात होगी अगले क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।